मुखुर बनाने के लिए में सर करनाप लेंगे दागा लिया है और न्यृत कर नाप लेंगे इस लिए फिर स frame धाग अया सब द看शाग लेंगे तब आंगे के लिए अफिर से ना पाम लेंगे मतलब जितना पार्ठ हमें सामने राएगा निचाल बनाने के लिए या धिकी साधी तीन आया हैं तो एक लगा में तरिखी हम साध में नीचे अपर ने कंशिरेंगे गरी नत फैंक लिन जीगाँ अब मिडल के लिए हम इतना छोड़ते हुए उसमें साधे तीन हम बरावर मिडल के लिए करेंगे मिडल में डिजाइन आएगा जो फ्रॉंट में सामने से देखेगा उसके लिए है आपको किसी भी साइस कमकुड बनाना इस तरह सदागे से आप उसका नाप ले सकते हैं कि यह में भावे करें से दिते हैं हम दिखा गया हुएं टो फोल्ट करके हम हाफ साथ से डिरॉ कड़ करेंगे तो पीसिस में है और दोनों ही ये कैनवास पीपर में इसमें हम फैबरिक गुलू या फैबरिक वॉल से अच्छे से चिपका देंगे दोनों को से चिपकाया है मैंने और इसके ऊपर से हम यहां फैबरिक गुलू लगा के और थोड़ा से कैनवास पेपर इसी तरह से चिपका देंगे से मजबूत ही और इसके पर हम नेल प्रिंट कर देंगे यह देखिए अब यह पीछी के लिए बैक में मैंने पेपर करके यहां से चिप पूरी में डिजाइन के लिंग ज़रूद नहीं है कलर पेपर लगा रही है अब थोड़ा से डेकुरेट करते हैं बीच में स्टोन लगा दिया के पास जो भी मटेरिया लो उसी साफ से आप डिजान बना के कट करके डेकुरेट कर सकते हैं यह बॉल चेल है अगर आपके पा बहुत जल्ली बनके रेडियो हो जाता है अब साइट साइट के लिए यहां भी साइट से बॉल चेन लगा देंगे और बीच में तरकल कलर के हम पर्ल्स लगाएंगे और साइट में थोड़ा थोड़ा हम एक सेंटीमेटर छोड़ देंगे यह अंगे के डिचार बन गया है थोड़ा सा सूखने के बाद हम इसको हम जिपकाएंगे अब यह पीची के लिए से मिसमें अभी हम पर्ल लगा के बॉल देंट से कवर करेंगे यह थोड़ा सा सूख जाएगा पर आपस हम दोनों के चीश से चिपका देंगे गेले में नहीं चिपकाएंगे नहीं तो यह मोती निकलने लगेंगे यह देखिए और यह इसको हलका सा फोल्ड करते हुए साइड में हम यहां पर ग्लू लगाते हुए इन दोनों के एंड्स इसको चिपका देंगे तो यह सरकल हो गया है ऐसा ही हम पीछिस में तो यहां ग्लू लगा के इसको चिपका देंगे थोड़ा पेसिन से काम करना बहुत ही अच्छा मुकुड बनता आप यकीन नहीं मानेंगे इसको मैं सेवन येर से यूज़ कर रही है अब यह भी अच्छा लगाओ तो प्लीज सपोर्ट केजिए